तो आज का हमारा जो लाइव है वो इस टॉपिक पर है कि कोई ऐसी किताब जो आपने पढ़ी हो जिसने आपके मन में घर किया हो, कोई उसकी लाइन ऐसी जो आपको काफ़ी पसंद हो। तो बेसिकली एक ऐसी किताब जिसने आप पर इम्पैक्ट डाला हो। आस्था जो किताब वाला करती हैं लल्लनटॉप के लिए, आपके लिए, हमारे लिए, उनसे पूछते हैं। आस्था मैं आप नहीं बोल पाऊंगी यार अब इसके आगे, है ना?
अरे प्लीज़ मत बोलो, क्यों बोल रही हो यार?
काफ़ी उनको भी समझ आ जाएगा ये तो झूठा चल रहा है ये।
तुम करके बात करो आराम से। हाँ, कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, let's let's stand be real.
<laughs> तो Aastha, yes let's be real. तो तुम्हारे तुम्हारे पास ऐसी कौन सी किताब है जो तुम्हें याद रहती है हमेशा, या तुमको ऐसा लगता है कि यार ये this has an effect on me, this book, this particular book?
यार ऑनेस्टली बताऊँ तो अ, एक बता पाना बहुत मुश्किल है because मेरे साथ ये रहता है या तो अ, कुछ भी कह लो मुझे नहीं पता उसके फैक्टर्स क्या हैं पर मैं जो कुछ भी कंज्यूम करती हूँ चाहे वो टेक्स्ट फॉर्मेट में हो चाहे विजुअल हो चाहे ऑडियो हो वो सब रह जाता है मेरे साथ। और किताबें तो बहुत सारी हैं मतलब बहुत बहुत सारी जो मुझे बहुत पसंद है पर I guess मुझे एक याद है जो मैंने पढ़ी थी Tuesdays with Morrie if if I I hope मैं नाम सही ले रही हूँ। और वो ऐसा था कि मुझे लाइब्रेरी में सबमिट करनी थी और कॉलेज टाइम में क्या होता था कि लिस्ट बनी होती थी कि एडवांस में अब ये इशू करा लेंगे और उसके कुछ चार पांच पन्ने या शायद बीस पेजेस रहते थे। मेरा लेक्चर नहीं था, मैं बाहर कॉरिडोर में बैठ के पढ़ रही थी और मैं रो रही थी उसको पढ़ते हुए। और वो मोमेंट था जब मुझे रियलाइज़ हुआ कि ज़रूरत नहीं है आपको किसी और को शायद ऐसे जीवंत देखने की या लाइव देखने की, बट खूबसूरती से लिखी हुई चीज़ें भी बहुत कुछ जगा सकती हैं आपके अंदर। And it was not the first time कि मैं इमोशनल हुई थी कुछ पढ़ के, बट टप टप आंसू बह रहे हैं कॉरिडोर में, तो वो वो पहली बार हुआ था।
Hmm hmm
उसके अलावा मुझे कैसे बताऊँ मैं, um, मेरी बहुत सारी फेवरेट Books हैं जैसे uh, मैं बताती हूँ, जैसे आयन रैंड की है द फाउंटेन हेड, सेपियंस मैंने अभी रिसेंटली पढ़ी है, मुझे बहुत अच्छी लगी, बहुत लेट पढ़ा मैंने, और डैन ब्राउन को बहुत पढ़ती आई हूँ।
hmm
इसके अलावा बचपन में मैं ये कहूँगी कि दो राइटर्स ने अम, बहुत ज़्यादा गहरी छाप छोड़ी है मुझ पे। एक थी एनिड ब्लिटन, क्योंकि उनकी कहानियों में रैबिट्स होते थे जो दूध पीते थे, बिस्किट्स खाते थे, आपस में बात करते थे, और शायद यही कारण था मुझे चंपक बहुत पसंद थी। और उसके अलावा Ruskin Bond, Ruskin Bond has been like, मैं क्या ही बोलूँ, जितना बोलूँ उतना कम है। मुझे वो नैरेटिव्स बहुत पसंद आते हैं जो वैसे ही हैं जैसे हम रोज़ जीते हैं। अगर आपने पढ़ी हो, हम लोगों के स्कूल में थी the woman on platform number eight, अगर आपको याद हो, मैं अभी याद कर रही हूँ, मुझे गूज़ बम्स आ रहे हैं।
oh yes yes it was there.
वो इतनी इतनी प्यारी स्टोरी है एंड I think इसी वजह से
Was it the same story जिसमें वो उनको शायद अगर बैकवर्ड्स ट्रेन जा रही होती है तो प्रॉब्लम होती है?
वो एक्चुअली ये होता है कि एक लड़का होता है अरुण जो अपने हॉस्टल शायद अपने स्कूल वापस जा रहा होता है, उसके मॉम डैड उसको ड्रॉप करने नहीं आ पाते, उसका फ्रेंड होता है जो उसकी मॉम आई होती है और वो बहुत फ्लॉन्ट कर रही होती है, तो वहाँ एक सिंपल सी लेडी होती है, वो आके अरुण से बात करती हैं और ऐसे प्रिटेंड करती हैं कि वो उसकी माँ है और अरुण अकेला नहीं है। आई होप मैं नाम गलत नहीं ले रही हूँ, पर ये स्टोरी बहुत अच्छे से सेटल की है मेरे साथ। और भी बहुत सारी, मैं कह तो रही हूँ कि इंसाफ नहीं होगा अगर मैं कोई एक पिक करती हूँ। जैसे मैंने अभी कुछ किताबों के नाम आपको बताए, तो मुझे ऐसा लगता है कि I have somewhere done injustice to the other books that I have read और जो मैं मेंशन नहीं कर पा रही हूँ, क्योंकि इतना कुछ है। कभी कभी क्या होता है ना कि you hold so many things so dear and जब आपको इमीडिएटली पिक एंड चूज़ करने को बोला जाता है आप नहीं कर पाते हो, तो ऐसा हो रहा है मेरे साथ।
Yes. Any line you remember, कोई एक ऐसी लाइन जो आपको याद रहती है और जो आपने किताब में पढ़ी, सबसे खूबसूरत पंक्ति?
यार जब हम किताबों की बात करते हैं ना, मुझे ऐसा लगता है वो वो किताब इसीलिए है क्योंकि वो इन एंटायरिटी खूबसूरत है। उसका अगर मैं अगेन मैं उसका एक पार्ट उठा के अगर मैं आपको बता दूँ तो वो वो जस्टिस पहली बात तो करेगा नहीं, दूसरा ये कि जो सुन रहा है उसको समझ नहीं आएगा, क्योंकि वो लाइन खूबसूरत इसलिए क्योंकि उसके पीछे जो हुआ और उसके आगे जो होता है वो उसे अपने आप में बहुत प्यारा बनाता है, वो जोड़ देती है, मतलब it's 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 just like that.
हाँ, उसके आगे जो हुआ। For example Khaled Hosseini की द काइट रनर मेरी it is one of my favourite books and it has a line, it's on, it's about friendship of course, and it has a line for you a thousand times over, ठीक है, एंड that line जब मैंने वो पढ़ी थी तो literally I had goosebumps and everything.
I still have goosebumps.
Yes, कि बिकॉज बहुत कुछ हो चुका होता है कहानी में उसके पहले, बहुत कुछ होना होता है कहानी में उसके बाद, और एंड लाइन भी आखिरी पन्ने पर भी वो लाइन है उस किताब के कि for you a thousand times over, तेरे लिए हज़ार बार भी चलेगा। तो that define so much about friendship and I I had a very large vast and rich friend circle in life. तो वो वो लाइन ना मेरे साथ रहती है।
तो बहुत अच्छे से सेटल करती है क्योंकि रेजोनेट करती है हमारे साथ, हम है ना, रिलेट करते हैं उससे,
हाँ, रेज़ोनेट करती है एग्ज़ैक्टली। ऐ ऐसी ही कुछ अब एग्ज़ैक्ट पंक्तियाँ मुझे याद नहीं है। अ, कहते एक एक बहुत इम्पोर्टेंट लाइन है ना या कि बहुत बहुत सही कहावत है कि कोई भी इंसान क्या कहता है या कोई भी चीज़ आपको आप आप वो कैसे हुई में भी आपको याद नहीं रहेगा, बट वो आपको कैसा फ़ील कराती है वो आपको हमेशा याद रहता है।
वो आपको हमेशा याद रहता है। हाँ मतलब और खालिद हुसैनी का तो खैर मुझे लगता है वो पार है उनकी, इतना खूबसूरत लिखते हैं। You can not read Khaled Hosseini and not get emotionally stirred up, वो इम्पॉसिबल है।
यस।
जैसे आप प्रेमचंद पढ़ते हैं, मतलब आपको शायद ये पढ़ के लगेगा अरे यार इनको कैसे पता जो मेरे साथ सब कुछ हो रहा है। ये खूबसूरती है बिकॉज आई थिंक एक राइटर केवल सिंपथाइज नहीं करता, एम्पथाइज करता है। लाइन से याद आया, देखा वो बात से बात निकलती है।
हुँ,
आ, वो द फाउंटेन हेड में है, सेल्फिशनेस इज़ अ वर्चू. ये लाइन समझने में मुझे बहुत टाइम लग गया था। कभी कभी लगता है कि कुछ किताबें क्लासिक्स हैं, उन्होंने कैसे बताऊँ कि शायद एक पर्टिकुलर एज के बाद ही उनकी इंपॉर्टेंस रियलाइज़ होती है। पढ़ लेते हैं, फील तो बहुत अच्छा होता है, पर शायद वो सेटल आपके साथ थोड़े समय बाद करती हैं।
रियलाइज़ होती है। अ, अ, मंटो की एक कहानी है ठंडा गोश्त।
ठंडा गोश्त
Oh my God, the way it makes you feel by the end of it, वो उसको आप शब्दों में नहीं बयां कर सकते, उस चीज उसको आप उस इमोशन को आप बयां I I don't think I have ever felt it I don't think I have ever felt it except जब मैंने वो किताब पहली बार पढ़ी थी उस उस हाँ उसके बाद मैंने कभी वो फीलिंग दोबारा फील नहीं की and I and I it's not a very good feeling but I sometimes crave for it.
वो पढ़ी होगी आपने स्टोरी पहली पढ़ी होगी। Of course you do. और अगर इसकी बात कर रहे हैं तो मैं आपको बोलूँगी कि हरिशंकर परसाई जी के ना व्यंग्य उठाकर पढ़ी है मेरे पास, मैं मैंने बहुत सारी मंगा ली हैं। अभी तो मैं प्रतिनिधि व्यंग्य हैं उनके, वो मैं पढ़ रही हूँ। वो इतने फन हैं, इतने इतने इंटेलिजेंटली रिटन है और इतने क्रिस्प है ना कि एक पढ़ के आपको ऐसा लगता है कि उफ, रिफ्रेश हो गए हम। वो अलग चीज़ है, मैंने वैसी चीज़ कभी पढ़ी नहीं है। मतलब नॉवेल्स हो गए या शॉर्ट स्टोरीज हो गई, लॉन्ग स्टोरीज हो गई, आप कुछ भी उठा लीजिए। I think Parsai जी का जो लिखने का तरीका है वो ब्रिलियंट है। मतलब ऐसा मैंने कुछ कंज्यूम नहीं किया। हो सकते हैं ऐसे हो, मेरी नॉलेज बहुत लिमिटेड है इन सब चीज़ों के मामले में, but when you talk about Harishankar Parsai, he is one of the finest, funniest, wittiest and yet मतलब उसमें सटायर भी है, उसमें तंज भी है, उसमें हंसी भी है, मतलब you name it and there are those elements.
Yes.
And ताज्जुब की बात यह है कि वो दो सवा दो पन्नों की का ऐसे एसेज हैं वो, हम्म, ऐसे हैं।
हाँ, ऐसे ही है। डेफिनेटली हम अ, और भी बात करते हैं। आस्था के पास आज काफ़ी सारा काम भी है तो हम आस्था को अब रिलीव करते हैं।
आस्था के अलावा thank you so much.
आस्था के अलावा भी बात करते हैं, नुपुर से बात करते हैं। नुपुर अभी अभी लल्लनटॉप के ऑफिस में आई हैं, पॉलिसी पर काम करेंगी, उस पर स्टोरीज लिखेंगी और काफ़ी डायनामिक इंसान है। Nupur, I I have a mini crush on you.
Wow, thank you. Oh wow, likewise.
<laughs> Okay, so आपने कौन सी ऐसी किताब पढ़ी है जो that has stayed with you, और ठीक है, not not necessarily if you can not explain it in words, जैसे मैंने बताया मंटो की ठंडा गोश्त, खोल दो, ये ऐसी कहानियां हैं जब you can not explain it in words, but what about you?
ji. मैंने एक्चुअली रिसेंटली एक किताब पढ़ी, उसका नाम है डेस्परेटली सीकिंग शाहरुख। एक इकोनॉमिस्ट है, अर्थशास्त्री है, श्रेयाना भट्टाचार्य, वर्ल्ड बैंक के साथ काम करती है। तो उन्होंने ये बुक लिखी है और वो उनके टाइट उसके टाइटल में लिखा है कि it is about India's lonely young women. मतलब जो ये जो वर्ग है, आप बिलोंग करते हैं, मैं बिलोंग करती हूँ, कि हम एक अ, ऐसा वर्ग है जो इंडिपेंडेंट विमेन का है और हम इंडिपेंडेंट बनना चाहते हैं, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट है, इमोशनली इंडिपेंडेंट बनना चाहते हैं, काम कर रहे हैं, एम्बिशियस हैं, पर ये जो लोनलीनेस है ना हम जैसी औरतों की, उसके बारे में ये किताब है और बहुत बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग किताब है।
हाँ। वाओ।
और शाहरुख नाम है किताब के टाइटल में, क्योंकि वो कहना चाहती है शाहरुख के माध्यम से कि the kind of love, the kind of intimacy women like us want, कि जो शाहरुख की बात करती हैं कि वो एक आइडियल मैन है, कि वो फ्रैजाइल हैं, काफ़ी नाजुक हैं, uh, समझते हैं औरतों को।
तो इसके ज़रिए जो इंडिया का लेबर मार्केट है, जिसमें बहुत कम महिलाएँ आज हिस्सा ले रही हैं, जैसे दिल्ली को आप अगर ले लें तो केवल 11% महिलाएँ दिल्ली के लेबर फोर्स में काम कर रही हैं। तो उसकी भी स्टोरी है, काफ़ी सारा डेटा भी है और इस तरह से किताब लिखी है कि ऐसे लगता है कि ये जो लेखिका है मुझसे बात कर रही है। मतलब हर एक लाइन पे मुझे ऐसे लग रहा था कि इनको कैसे पता, इनको कैसे पता।
ओह माय गॉड यस. और ना ये बात बिल्कुल सही है कि we are fighting for our independence और हम और हम we are getting it now, मतलब अब शायद लड़ाई का समय ख़त्म हो गया है, अब वो हमें मिल रही है। But we have been raised in a way, और आज भी सोसाइटी ऐसी है जो कहीं ना कहीं हमें फील करा देती है, ओ you are this as, शादी, सेटल, ये वो, एंड आप बहुत टाइम तक उसको रेजिस्ट करते हो, बट आफ्टर अ टाइम आपको आपको ये लगने लगता है कि यार जब सौ लोग मेरे आसपास यही बात कर रहे हैं तो कहीं सचमुच मैं ही तो पीछे नहीं चल रही हूँ, कहीं सचमुच मैं ही तो लाइफ में लैग नहीं कर रही हूँ।
ऑफ कोर्स। जी। हाँ, बिल्कुल।
Instead of being proud about what you have and और आई थिंक वो प्रेशर कहीं ना कहीं लड़कों पर भी होता है, बट लड़कियों पर डेफिनेटली ज़्यादा है।
ji. जी। जी।
तो I I have to read this book now.
Definitely. और ये बुक से ये भी कहा जा रहा है कि ऐसा नहीं है कि जो हम इंडिपेंडेंट यंग एम्बिशियस औरतें हैं उनको कंपेनियनशिप नहीं चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बट ये कहना चाहती है कि ऐसे मर्द जो हमें समझे वो बहुत कम है। तो ये जो एक लाइन है, मैं इनफैक्ट मैं अभी बस पढ़ रही थी तो काफ़ी रेजोनेट की वो लाइन मुझसे कि so many great single women but so very few great single men.
बिल्कुल।
और वो कहती है अपने बारे में श्रयाना कि at work I am competent and composed, मतलब मैं मेरा काम जानती हूँ, but at love I am a fumbling failure.
Oh my God.
तो मतलब ये न्यूज़ रूम में भी इतनी सारी लड़कियाँ होंगी हमारी एज की जो इससे रिलेट कर रही होंगी कि काम तो हमें आ गया, पर हम मतलब we don't know how to find people who will love us for who we are, right?
I I I I just skipped a beat. This is s- I can connect it. I I have to read this story because yes, suddenly when even if I'm an entirely nice person and I'm still a good woman and everything, but somehow I'm not.
है ना? Yeah, you have to read it. Yeah yeah
I, I I'm stepping far away from being a marriage material just because I have my own opinion, I have my own voice, and I'm yes, and because I will speak and e- and people keep telling you all around you, and people who are your well wishers, they keep telling you कि यार इट्स ओके, लड़कियों को करना पड़ता है, इतना तो नहीं बोलती है ना लड़कियाँ, और and that's that's oh my god, this
yeah yeah और you are too much. Yeah हाँ बिल्कुल। तो हमारी एक्चुअली कोशिश ये भी है कि हमारे ऑडियंस के लिए हम श्रयाना को इंटरव्यू करें, तो उन्होंने अग्री भी कर लिया है, तो होप कर रही हूँ इंशाल्लाह वो आ जाए हमारे न्यूज़ रूम में और ये बुक के बारे में बात करें।
wow, मैं I will be your greatest audience. I will watch it, I think, twice, thrice that interview.
ji.
Uh, Suryakant sir से बात करते हैं। Uh, अल्केमिस्ट सर ने पढ़ी हुई है और उन्होंने मुझे बताया कि वो उनकी काफ़ी दिल को छू जाने वाली किताब है और काफ़ी बढ़िया बात उन्होंने मुझे उस बारे में बताई थी। आज हम बैठ के करें तो सर आ चुके हैं आप।
ये सब बातें मैंने इनको नहीं बताई, इनने अपने मन से लिखी हैं या बोली हैं।
अल्केमिस्ट इन्होंने पढ़ी थी, आपने मुझे नहीं बताया था?
नहीं, मैंने पढ़ी थी लेकिन मैंने आपको नहीं बताया था। आपको कैसे पता वो मुझे नहीं मालूम।
अभी स्टूडियो में बात हुई थी हमारी।
हाँ, वो तो मैं जतिन से कर रहा था।
हाँ, नाभि वाली
वो तो मैं जतिन से कर रहा था।
मैंने सुन लिया।
हाँ, तो आप ऐसे बोल सकते हैं कि आपने अब वो आपने सुन लिया वो अलग बात है।
दीवारों की भी आंखें होती है।
हाँ, तो बात ऐसी है कि मैंने अल्केमिस्ट को अपनी मतलब यंग एज में पढ़ा और हिंदी में पढ़ा था, तो उतना कुछ खास समझ में नहीं आया, लेकिन किताब का असर था।
ठीक है।
बाद में फिर मैंने किताब को पढ़ा इंग्लिश में और उसका जो असर है आज भी इतना है कि हमारे घर में सारी गाड़ियों में अभी भी दी अल्केमिस्ट लिखा रहता है। वो मैंने नहीं लिखा है, मेरे भाइयों को वो होता है कि वो फॉलो करते हैं उस चीज़ को। असर है। अब जहाँ तक बुक का सवाल है, मेरे हिसाब से सबको इस बुक के बारे में मालूम होगा, लेकिन फिर भी यदि अपने तरीके से देखें तो बात वही है। उसके कुछ डायलॉग्स, सॉरी डायलॉग नहीं, मतलब जो लिखा गया है उसमें वो बड़ा फेमस है। वो उनको कई बार तो हमारे कुछ बॉलीवुड अदाकारों ने भी बड़ा मशहूर किया है। जैसे उसमें से एक है ना कि आप किसी चीज़ को दिल से चाहते हैं तो सारी कायनात आपको हाँ, तो ये तो बहुत ज़्यादा चल गया।
कायनात अब।
एक और उसमें बड़ा फेमस लिखा है मिस्टर पाउलो कोल्हो बोलेंगे शायद, मैं प्रोनाउंस शायद सही नहीं कर पाऊँ, ब्राज़ील से हैं वो।
हाँ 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 हाँ।
तो उसमें वो बोलते हैं कि जो चीज़ एक बार होती है वो दोबारा नहीं होती, और दोबारा होती है तो, तो तीसरी बार ज़रूर होती है। हाँ, हाँ।
ओ।
और एक और बहुत अच्छा है कि जब आप प्रेम में होते हैं तो आप बेहतर होने की कोशिश करते हैं, और जब आप बेहतर होने की कोशिश करते हैं तो आपके साथ बहुत सारी चीज़ें बेहतर होने लगती हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं, मतलब मेरे ऊपर किताब का काफ़ी प्रभाव है। और फिर जो उसका निष्कर्ष है वो तो अब सबको मालूम ही है कि आपको चीज़ों को कहीं खोजने की ज़रूरत नहीं है, है ना। वो एक जैसे हमारे उसमें बोला था कस्तूरी मृग के लिए बोला जाता है ना कि वो पूरी दुनिया में घूमता रहता है और उसको वो जो क्या बोलते हैं, हाँ, वो उसके नाभि में होती है, सेंटर में।
हम्म। जो सुगंध ढूंढ रहा होता है वो उसकी नाभि में ही होती है।
तो सेम इसमें भी होता है, वो जो गडरिया होता है सेंटियागो, उसको बाद में समझ में आता है कि खजाने की खोज के लिए कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको ये आपके पास ही मिलेगा। तो वो हमारी एक मतलब जो जनरल लाइफ है अमूमन उसमें भी ऐसे ही होता है कि आप इधर-उधर भटकते रहते हैं, लेकिन आप जो चीज़ खोज रहे होते हैं शायद आप अपने आसपास में देखेंगे तो मिल जाती है, है ना। हम बहुत बड़े स्तर पर जाके देखने की कोशिश करते हैं, बट ज़रूरत नहीं है, है ना? चीज़ें आपको बहुत छोटी-छोटी जगह पे मिल जाती हैं। अब सबको पता है कि मैं डॉग लवर हूँ, तो अभी मुझे ऐसे लगता है कि मैं जो खोज रहा था मुझे अपने डॉग्स के में मिल गया है, है ना?
हम्म।
जो प्रेम मैं ढूंढ रहा था, हाँ, वो मुझे अपने डॉग्स में मिल गया है। तो वही हुआ कि दुनिया भर में घूमने के बाद में और अ, क्या कहते हैं, रिश्तों से लेकर के और सारी चीज़ों में वो चीज़ नहीं मिली, लेकिन वो डॉग्स के बीच में मिली, वो मेरे साथ में ही होते हैं हमेशा, 24 घंटे मेरे साथ में होते हैं। किताब का असर है और जहाँ तक सब लोगों ने पढ़ ली होगी क्योंकि वो मिलियंस में उसकी कॉपीज बिकी हैं।
हाँ, आई हैड इट, मैंने वो आधी पढ़ी, अब बाकी आके आधी मैं आपसे बोरो करके पढ़ूँगी।
हम्म। हाँ, उनकी और भी बुक्स हैं जिसमें से मुझे मतलब कुछ खास पसंद नहीं आई, लेकिन बात मैं अल्केमिस्ट की करूँगा, लेकिन उसके साथ यदि आप अडल्ट्रीज भी पढ़ना चाहें तो वो भी अच्छी है।
अडल्ट्री।
हाँ, उन्हीं बट मैं उस पर ज़्यादा बात नहीं करना चाहूँगा, आप वो भी पढ़ सकते हैं और बहुत अच्छे राइटर हैं तो उनके सारी बुक्स देख सकते हैं, लेकिन अल्केमिस्ट सबको पढ़ना चाहिए।
बिल्कुल ठीक है, आप नीरज जी को बुलाइएगा वहाँ से। अ, मुझे ऐसा लगता है सीक्रेट भी एक काफ़ी अच्छी किताब है जो एल्केमिस्ट जैसी तो नहीं कहूँगी मैं, लेकिन हाँ कुछ कुछ वो थ्योरी वहाँ पर काम करती है कि आप जो सोचते हैं, आप जो समझते हैं, वो you get what you seek वाली थ्योरी है। तो आई थिंक काफ़ी यंग उम्र में मैंने द सीक्रेट पढ़ी थी और वो काफ़ी इफेक्ट उसने मुझे किया है। नीरज और नारी से हमारे साथ हैं। आज काफ़ी जिम्मेदारियां हैं नीरज के पास, लेकिन उन्होंने कहा कि वो बात करेंगे किताब के बारे में। नीरज, कौन सी किताब के बारे में बात करेंगे?
हाँ। अ, बात मैं करूँगा पहले तो नमस्ते, और 15 अगस्त आने वाला है तो मैं एक किताब रिकमेंड करना चाहूँगा आपको, द बैटल ऑफ रेजांगला। ये रेजांगला वॉर की एक कहानी है, कुलप्रीत यादव इसके ऑथर हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में है ये अवेलेबल। मतलब ये कहानी उन जवानों की है, उस उस एक पर्टिकुलर एक टुकड़ी की है जिन्होंने चीन से लड़ाई की थी। तो वो किस तरह से उन्होंने बिल्कुल थ्री नॉट थ्री गन थी उनके पास और वो मशीन गन का सामना कर रहे थे उससे, कैसे वो लड़ते लड़ते बर्फ़ में तब्दील हो गए, कितने महीनों बाद उनका पता चला उस पूरी टुकड़ी का कि यहाँ पर वो जमे हुए हैं, जिस जिस मतलब वो जिस जिस पोजीशन में थे, बताया गया उसमें कि उस उस पोजीशन में वो बर्फ़ में जमे हुए थे जवान। कुलप्रीत सिंह की है और पंद्रह अगस्त भी है, तो मेरे ख्याल से इससे बढ़िया पढ़ने का मौका तो मिलने से रहा, तो आप ये पढ़ डालिए, मज़ा आ जाएगी।
क्या आपने ये किताब पढ़ी है तो क्या इस किताब की ऐसी बात है, क्या कोई ऐसा शब्द, शब्द सेंटेंस है या कोई ऐसा इमोशन है जो ये किताब आपको फील कराती है जो कहीं ना कहीं आपके अंदर कुछ और जिंदा करता है?
देखिए, बचपन में सबने देशभक्ति वाली पिक्चरें देखी होंगी, सबके अंदर एक जोश उबाल मारता होगा, तो अगर वो ये पढ़ेंगे ना आप तो आपको नॉस्टैल्जिया मिल जाएगी ये किताब, आपको लगेगा कि यार मैं भी मैं भी बनूं।
और अगर आपको इस किताब के ऑथर का इंटरव्यू देखना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देंगी। किताब वाला हमने किया है कुलप्रीत वाला कुलप्रीत यादव जी के साथ।
हम्म।
तो उन्होंने पूरा डिस्क्राइब किया कि उस किताब को लिखने के लिए उन्होंने कितनी मेहनत करी किन किन जवानों के पास, उनकी फैमिलीज़ के पास गए, कैसे उन्होंने फैक्ट्स जुटाए, तो वो पढ़ सकते हैं आप।
अ, बिल्कुल। तो आई थिंक यहाँ हमने हरिशंकर परसाई से लेकर के मंटो की कहानियों की, उनकी लिखाई की बात की, प्रेमचंद की बात की, अल्केमिस्ट किताब की बात की, द काइट रनर की बात की, खालिद हुसैनी की बात की, और अब अ, आपने जो किताब बताई द बैटल ऑफ रेजांगला, इसकी भी बात की।
बैटल ऑफ रेजांगला।
अ, अ, तो इन ऑल कई सारे राइटर्स, कई सारी किताबें आपको मिल गई हैं और आपको ये भी पता है कि ये किताब आपको मोर और लेस किस तरीके का फील कराएगी और इसका यूएसपी क्या है, क्या इस किताब अ, में ऐसा है जो आपके अंदर कुछ और जिंदा कर देगा।
और एक यूएसपी ये भी है कि सुन रहे हैं तो खरीदिएगा भी, पढ़िएगा भी, मज़ा आएगा, भूल मत जाइएगा। <laughs>
भूल मत जाइएगा, नहीं भूलेंगे। तो थैंक यू हमारे साथ लाइव पर जुड़ने के लिए। आप देख रहे थे रंगरूट का चैनल। अब जल्दी से हमें सब्सक्राइब भी कर लीजिए और फॉलो भी कर लीजिए और देखते रहिए rangroot. Thank you. इसको बंद कर।